हाय गाइस गाइस मुझे बहुत सारे लोगों के एसएमएस आए हैं। लोग कह रहे थे कि सर option byer मार्केट से पैसा बना ही नहीं सकता, सर option byer के बस की बात नहीं है कि वह यहाँ से पैसा जनरेट करे। मैं उन लोगों को एक उनके सवाल का जवाब देना चाहता हूँ कि आप इस मार्केट के अंदर सेलर बन जाइए या आप बायर बन जाइए, आपकी फाइट हमेशा रिटेलर की फाइट ऑपरेटर से ही रहेगी। ठीक है, आप बायर बनकर भी पैसा इन्वेस्ट कर सकते हैं मार्केट में, आप सेलर बनकर भी मार्केट के अंदर पैसा इन्वेस्ट कर सकते हैं। दोनों फेस में ही आपको पैसा इन्वेस्ट करना है मार्केट के अंदर ही। आप बायर बनिए या सेलर बनिए, आपके लिए trading सेम वर्क करेगी। अगर आप बायर बन के मार्केट से पैसा नहीं बना सकते, ठीक है, तो आप ये भूल जाइए कि आप यहाँ से सेलर बनकर मार्केट से पैसा बना लेंगे, क्योंकि यहाँ पर अगर सेलिंग में पैसा होता, ठीक है, हर कोई सेल करता, ठीक है, और यहाँ पर हर कोई सेल करता तो यहाँ पर फिर बाइंग करने कौन आता? ज़रा आप खुद अपने दिमाग से सोच सकते हैं कि अगर सेलिंग में 100% अपॉर्चुनिटी होती यहाँ से पैसा जनरेट करने की, तो फिर यहाँ पर बाइंग करने कौन आता? तो इस trading का जो मिथ है कि यहाँ पर बायर पैसा नहीं बना सकता, सेलर बना सकता है, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। सिर्फ आपको एक ही बात अपने दिमाग में बैठा लेनी चाहिए कि आपकी फाइट ऑपरेटर से है। अगर आपको मार्केट से पैसा बनाना है तो आप ऑपरेटर के साथ मार्केट में रन कीजिए, और अगर आपको मार्केट के अंदर पैसा गंवाना है तो आप रिटेलर के साथ मार्केट में रन हो सकते हैं। आपका पैसा बहुत आसानी से ऑपरेटर की जेब में जा सकता है। ठीक है, अब बात करते हैं F I D I data की। आपने देखा होगा कि मार्केट में 5 तारीख का ये जो डेटा आया है, बहुत सारे लोगों ने इस डेटा को आने के बाद मुझे मैसेज किए हैं कि सर यह जो एफ I D I का डेटा आया है यह पॉजिटिव है। ठीक है, तो मैं उन लोगों को बताना चाहता हूं कि इस डेटा के अंदर कहीं भी मुझे पॉजिटिविटी दिखाई नहीं दे रही है। क्यों? पहली चीज़ है यहाँ पर डीआई। डीआई ने यहाँ पर एक अच्छी बिकवाली की है 2198 करोड़ रुपए की। अगर हमारे इंडियन इंस्टीट्यूट मार्केट से पैसा एग्जिट कर रहे हैं, ठीक है, तो मार्केट में कहीं ना कहीं नीचे जाने के चांस हैं। अगर डीआई यहाँ पर खरीदारी करते, ठीक है, यानी कि हमारा इंडियन इंस्टीट्यूट है वह मार्केट से पैसा निकाल रहा है, तो कहीं ना कहीं उसको पता है कि जो मैंने मार्केट के अंदर पैसा इन्वेस्ट किया है, या तो वह प्रॉफिट में तो थे ही मार्केट में पहले से, उनतालीस हज़ार से मार्केट अब 43,000 तक आया था, तो मार्केट में ये लोग तो पॉजिटिव थे, प्रॉफिट में थे, तो अब ये यहाँ पर अपना प्रॉफिट मार्केट से निकाल सकते हैं, यानी कि एग्जिट कर सकते हैं अपने पैसे को। ठीक है, और दूसरी चीज़ है यहाँ पर एफआई। एफआई ने यहाँ पर ये जो खरीदारी की है अभी भी 777 करोड़ रुपए की, ठीक है, तो यहाँ पर एफआई अभी भी बोल रहे हैं कि वह मार्केट में सपोर्टिव है, मार्केट को कहीं ऊपर होल्ड कराने के लिए। ठीक है, और यहाँ पर ये जो एफआई इंडेक्स ऑप्शंस को अगर हम देखें 20,290 करोड़ रुपए, मैं आपको इस, ये जो इंडेक्स ऑप्शंस होता है, क्योंकि हम लोग ऑप्शंस में ही ट्रेड करते हैं, जब भी एफआई मार्केट के अंदर बड़ी अमाउंट लेकर आता है, वो भी इंडेक्स ऑप्शंस के अंदर, ठीक है, अगर एफआई कैश सेगमेंट में बिकवाली कर रहे हैं, ठीक है, ये याद रखना, अगर कैश सेगमेंट में कभी भी एफआई ने बिकवाली की हज़ार करोड़ दो हज़ार करोड़ के समथिंग, और इंडेक्स में उन्होंने खरीदारी कर ली, ठीक है, जब भी ये एफआई कैश सेगमेंट पे बिकवाली करेंगे तो ये इंडेक्स ऑप्शंस में अच्छी खरीदारी करेंगे। आप दिसंबर और जनवरी का आप बैक चार्ट और बैक डेटा देख सकते हैं, आपको पता चल जाएगा, ठीक है। तो मार्केट के अंदर आप बहुत आसानी से डाउनफॉल देख सकते हैं, मार्केट वन साइड ही मूव करेगा, ठीक है। लेकिन यहाँ पर ये जो डेटा आया है, इस डेटा के बेस पर बस एक कंफ्यूजन पैदा की है यहाँ पर एफआई ने कैश सेगमेंट में खरीदारी करके, लेकिन ये डेटा कहीं भी मुझे पॉजिटिव दिखाई नहीं दे रहा है, ठीक है। क्यों? क्योंकि मार्केट ने, अगर आप बैंक निफ्टी की बात करेंगे तो 1024 पॉइंट का मार्केट ने फॉल किया है, ठीक है। अब 1024 पॉइंट को मार्केट में ऊपर ले जाने के लिए इंस्टीट्यूशंस को एक भारी रकम मार्केट में इन्वेस्ट करनी पड़ेगी। और यहाँ पर ये जो सेलर है, ठीक है, ये जो सेलर है, अगर मार्केट ने इसका प्रॉफिट को कम करना है तो मार्केट से ये जो पैसा एग्जिट हुआ है, ठीक है, 5 तारीख को, इतना ही पैसा मार्केट के अंदर इन्वेस्ट होने की दोबारा ज़रूरत है। और मार्केट में अगर इस सेलर का पैसा, आ, इसका प्रॉफिट कम करेगा मार्केट या इसका स्टॉप लॉस उड़ाएगा, तो मार्केट को और भी ज़्यादा पैसा इन्वेस्ट करने की ज़रूरत पड़ेगी इन इंस्टीट्यूट, इन ऑपरेटर्स को। तो आप ये चीज़ समझ लीजिए। तो अगर एफआई ने यहाँ पर खरीदारी की है, ठीक है, इंडेक्स ऑप्शंस के अंदर जब भी ये लोग खरीदारी करते हैं तो मार्केट को वन साइड मूव कराने की कोशिश करते हैं, ठीक है। अब मेरा प्रिडिक्शन ये नहीं है कि आप कल को पहली कैंडल्स के साथ ही मार्केट में कॉल या पुट को बाय करें। जो भी हमारे कोर्स के अंदर आपको बताया गया है आप उसी के बेस पर मार्केट में ट्रेड कीजिएगा। और हमने अपना लाइव ट्रेड सेशंस रखा है, जिन लोगों को लगता है कि वह लोग यहाँ से पैसा नहीं बना पा रहे हैं तो आप हमारा प्रीमियम टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप वहाँ से जाकर ज्वाइन कर लीजिए। तो गाइज आप, मैं अभी आउट ऑफ सिटी हूँ, आपको कल से हमारे वीडियोस पर एक सीरीज़ मिलने वाली है। वह सीरीज़ आपको बहुत अच्छा मोटिवेशन और बहुत अच्छा trading आपको अपॉर्चुनिटी क्रिएट करके देगी। तो कल आ, जो इवनिंग का वीडियो आएगा वह आपके लिए बेस्ट अपॉर्चुनिटी होने वाला है। तो मिलते हैं गाइज एक नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thank you.